हाय बच्चों, आपका स्वागत है GURUJI ENGINEERING DRAWING में। यदि आप ITI या डिप्लोमा कर रहे हैं तो हमारे चैनल GURUJI ENGINEERING DRAWING को Subscribe कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम आपको बताएंगे engineering drawing फर्स्ट में जो आपका पेपर आया था 2021 BTUP में, हम उसका सोल्यूशन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 4, आपके पास क्वेश्चन नंबर 4 आया था लाइन ऑफ प्रोजेक्शन से। लाइन ऑफ प्रोजेक्शन का इतना सिंपल क्वेश्चन आपके पास आया था, बहुत सिंपल, ठीक है। बस इसको देखिए हम किस प्रकार से आपको बताएंगे और कैसे आपको करना था। अब देखिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन लिखा है, ए लाइन AB 60 mm, एक लाइन AB है 60 mm की, यानी कि आपकी क्या होगी, ट्रू लेंथ होगी। ये आपको क्या दे दी उसने, TL दे दी। TL कितनी दे दी, 60 mm, ठीक है। TL आपको 60 mm दे दी। TL होती है आपकी ट्रू लेंथ, ट्रू लेंथ, ठीक है। TL उसने दे दी है ट्रू लेंथ 60 mm AB की फॉर्म में, ठीक है। एंड A in VP, जो A point है वो VP में है, एंड 20 mm अबव HP, HP से 20 mm ऊपर है, ठीक है, HP से 20 mm ऊपर है। The line is kept inclined at 45 to HP, HP पे 45 डिग्री, ये लाइन जो है ट्रू लेंथ जो है 45 डिग्री पर है, और एंड 30 डिग्री VP, VP से 30 डिग्री पर है true length. Draw the projection of line AB, ठीक है। यानी कि अब यहाँ पर भी देख लेते हैं क्या बोला गया है। एक रेखा AB 60 mm का एक सिरा VP में स्थित है, क्लियर, और HP से 20 mm ऊपर है, HP से 20 mm ऊपर है। रेखा HP तथा VP में क्रम से 45 डिग्री और 30 डिग्री कोण पर कोण बनाती है, तो रेखा के प्रक्षेप खींचो, ठीक है। रेखा के प्रक्षेप पूछे आपको, अनुविक्षेप नहीं पूछे, यानी कि ट्रेसर नहीं पूछे। अब देखिए आपको करना क्या था, स्केल को सबसे पहले करनी थी टाइट। स्केल को फिक्स करने के बाद यहाँ से एक XY रेखा खींचनी थी, रेफरेंस लाइन जिसको हम बोलते हैं। यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या ली, एक रेफरेंस लाइन ली XY, clear है। लेने के बाद मैं इसको बना रहा हूँ फर्स्ट एंगल में, VP ऊपर लिया मैंने, HP नीचे लिया। अब देखो एक सिरा किसमें है, VP में स्थित है। VP में स्थित है तो आपको सिर्फ पॉइंट दिखाना है, VP में स्थित है तो पॉइंट दिखाना है, और HP से 20 mm ऊपर है। HP की डायमेंशन हम किस में शो करते हैं, VP में, और VP की डायमेंशन किस में शो करते हैं, HP में। ये मैं आपको बता चुका हूँ पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन में। जो भी HP में दिया है उसको VP में शो कीजिए, जो VP में दिया है उसको HP में शो कीजिए। समझिए मेरी बात, दोबारा से समझिए कि जो भी डिटेल आपको यहाँ पर दी जाएगी HP में उसको VP में शो करना होता है, और जो VP में दी जाती है उसको HP में। अब देखो एक सिरा VP में स्थित है तो मैंने किस में दिखा दिया, HP में दिखा दिया रेफरेंस लाइन पर, ठीक है, इसकी कोई डायमेंशन नहीं दी। अब देखो 20 mm 20 mm क्या है, HP से ऊपर है, HP से ऊपर है तो 20 mm किस में दिखाएंगे हम, VP में। तो मैं क्या कर रहा हूँ, 20 mm में ऊपर चला, ये 20 mm। तो आपको अगर मैं यहाँ पर दिखाऊँ, ये मेरी लेंथ कितना चलाऊँ मैं, 20 mm, समझ लेना। 20 mm किस में चलाऊँ मैं, VP में चलाऊँ, मगर ये लेंथ किसकी है, HP की है, ठीक है, HP की है। अब यहाँ से मैं एक लाइन डायरेक्ट सीधी ऐसे ड्रॉ कर देता हूँ, ये किया। अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन। रेखा HP तथा VP में क्रम से 45 डिग्री और 30 डिग्री का कोण बनाता है। HP में कितने डिग्री का कोण बन रहा है, HP में बन रहा है 45 डिग्री का कोण। तो 45 डिग्री का कोण HP में बन रहा है तो किस में दिखाई देगा, VP में। तो मैं स्केल को करता हूँ लूज और कितने डिग्री का कोण बनाता हूँ, 45 डिग्री का कोण बनाता हूँ। तो मैंने ये 45 डिग्री का कोण यहाँ पर बनाया, ठीक है। तो 45 डिग्री का कोण, जब मैं 45 डिग्री का कोण बनाऊंगा तो मैं कितनी लेंथ लूंगा, ट्रू लेंथ लूंगा 60 mm। 60 mm यानी कि 60 mm यानी कि 6 सेंटीमीटर। तो ये मेरी ट्रू लेंथ है, ये बनाया मैंने। अब ऐसी VP का कोण 30, VP का कोण कितना है, 30 डिग्री का, तो किस में दिखाई देगा, HP में। तो फिर आप इसको 0 पर सेट कीजिए, स्केल को 0 पर सेट करने के बाद फिर आपको 30 डिग्री का कोण बनाना है, ठीक है। तो फिर आपने 30 डिग्री का कोण बनाया और ट्रू लेंथ ली। 30 डिग्री का कोण बनाने के बाद आपने ट्रू लेंथ ली कितनी, 60 mm, 60 mm यानी कि 6 सेंटीमीटर। तो ये लिया, स्केल को कीजिए 0 पर सेट। 0 पर सेट करने के बाद यहाँ से परपेंडिकुलर आप परपेंडिकुलर डालेंगे, जो आपकी ये लोकस लाइन थी यहाँ पर इसकी, इस पर परपेंडिकुलर गए और यहाँ से इसका परपेंडिकुलर डाला यहाँ पर, इस पर VP वाली लाइन पर यहाँ तक, ठीक है। देखो इसका परपेंडिकुलर मैंने इस पर किया, इसका परपेंडिकुलर मैंने इस पर किया। अब देखो ये मेरी HP में विदाउट डैश A है और ये मेरी क्या है B, ये मेरी क्या है TL, TL कितनी 60 mm। ऐसे ये मेरा VP में A dash और ये B dash, ठीक है। और ये मेरी क्या है TL कितनी 60 mm। यहाँ तक क्लियर। अब देखो अब आपको यूज करना है कंपास का, आपको किसका यूज करना है, कंपास का, ठीक। अब हम यूज करेंगे कंपास, समझ रहे क्वेश्चन को समझते रहना पूरे अच्छे तरीके से। कंपास का यूज करेंगे, कंपास को रखेंगे। अब आप यहाँ से लेके यहाँ तक की जो लेंथ है इस पर कंपास को आपने रखा और ऐसे रोटेट कर दिया, ठीक है। सेम ऐसे ही कंपास को यहाँ पर रखिए, यहाँ से यहाँ तक की लेंथ लीजिए, यहाँ पर यहाँ से यहाँ तक की लेंथ लीजिए और इसको ऐसे ऊपर की ओर स्केल को लेकर जाइए, ठीक। अब देखो जहां पर भी ये ऐसे लिया, अब यहाँ पर ए डैश से एक लोकस लाइन हम ऐसे ड्रॉ करते हैं। कैसे? लोकस लाइन ऐसे ड्रॉ करते हैं। ये हमारी एक लोकस लाइन यहाँ पर मैंने ड्रॉ की, ये मेरी क्या है, लोकस लाइन। ऐसे ही सेम यहाँ से भी मैंने एक लोकस लाइन ड्रॉ किया, एक लोकस लाइन यहाँ से ड्रॉ किया, ठीक। अब जो ये पॉइंट इंटरसेक्ट हो रहे हैं, यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस पॉइंट को इंटरसेक्ट किया इसने और यहाँ पर इस पॉइंट को इंटरसेक्ट किया। <clears throat> अब इन पॉइंट को हम लेकर जाएंगे ए तक। इसको मैंने यहाँ पर इसके साथ ऐसे मिलाया और इसको यहाँ पर इसके साथ ऐसे मिला दिया, ठीक है। इसके साथ इसको ये मिलाया। अब देखो HP में हमेशा क्या बनता है, ये आपका क्या होगा, प्लान, और VP में ये क्या होगा आपका, एलिवेशन, एलिवेशन, ठीक है। और जो ये लाइन हमारी इंटरसेक्ट कर रही है इसको मिला देंगे यहाँ पर इसके साथ, ठीक है। ये किसके साथ मिलेगी, ये आपकी डायरेक्ट यहाँ पर एक दूसरे के इंक्लाइंड होगी, ठीक है, यानी कि एक दूसरे को ऐसा कट करके जाएगी। ये लाइन कैसे कट करके जाएगी, ऐसे कट के जाएगी। अब देखो ये ए और ये बी, तो आपका ये क्या हो जाएगा, इसको मैं B1 मान लूँ तो ये आपका क्या हो जाएगा, B1 dash हो जाएगा। ऐसे ही आपका ये ए डैश था, तो इसको मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक आपने कहाँ से यहाँ से लिया ना, ए था, तो इसको मैं B2 मान लेता हूँ और ये मेरा क्या हो जाएगा B2, यहाँ पर B2 dash, ठीक है। तो ये आपको लाइन ऑफ प्रोजेक्शन का ये क्वेश्चन इस प्रकार से करना था, जैसे मैंने आपको बताया है इस प्रकार से आपको लाइन ऑफ प्रोजेक्शन का क्वेश्चन करना था। एंगल आप शो कर सकते हैं, यहाँ पर आपने कितने डिग्री का एंगल लिया, 30 डिग्री का, और ये एंगल कितनी डिग्री का दिखाया आपने, 45 डिग्री का एंगल, ठीक है। और ट्रू लेंथ आपकी 60 और ट्रू लेंथ आपकी 60। ये क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 4 आपको इस प्रकार से करना था, ठीक है। अब हम आपको बताएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आया है वो किस प्रकार से करेंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.